वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद का विवाद इन दिनों चर्चा में है। कोर्ट ने आदेश दिया है कि पूरे परिसर का सर्वे कराया जाए। एक पक्ष का दावा है कि ज्ञानवापी मस्जिद को तोड़कर बनाया गया है और इसके तहखाने में मंदिर से जुड़े प्रमाण भी मौजूद हैं। इसी को लेकर कोर्ट ने वीडियोग्राफी और सर्वे करने का आदेश दिया है। इतिहास की किताबों में कुछ पन्ने इस स्थान का सच बयां करते हैं। इनके मुताबिक साल 1194 से 1669 के बीच ज्ञानवापी परिसर पर कई बार हमले हुए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं करण उपाध्याय और आप देख रहे हैं Social Panchayat. दोस्तों, मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और सब्सक्राइब के बगल वाली घंटी को जरूर दबा लें ताकि आगे आने वाली सारी जानकारी आपके पास पहले पहुंचे। तो दोस्तों, हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि क्या है ज्ञानवापी का इतिहास, आखिर क्यों है पूरा विवाद और इससे जुड़ी कुछ रहस्यमय जानकारी। तो बने रहिए Social Panchayat पर। काशी विश्वनाथ मंदिर और ज्ञानवापी मस्जिद का इतिहास। काशी या वाराणसी या फिर कहें बनारस, तीनों एक ही हैं। बनारस इतिहास से भी पुरानी दुनिया का सबसे प्राचीन शहर है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान शिव कैलाश छोड़कर यहाँ रहने के लिए पहुँचे थे। बनारस में जो काशी विश्वनाथ मंदिर है उसे मुगल आक्रांतों ने एक दो बार नहीं 4 बार तोड़ा। भगवान शिव की नगरी काशी में 12 ज्योतिर्लिंगों में से प्रमुख बाबा विश्वनाथ मंदिर आदिकाल से ही मौजूद है। किसी को नहीं मालूम कि सबसे पहले काशी विश्वनाथ मंदिर किसने बनवाया था। यह प्राचीन काल से अस्तित्व में था। अब हम जानते हैं क्या है ज्ञानवापी का मतलब। ज्ञानवापी शब्द इन दिनों सबसे ज्यादा चर्चा में है। इसका मुख्य कारण वाराणसी स्थित वो ज्ञानवापी परिसर जहां काशी विश्वनाथ मंदिर के साथ ही साथ मस्जिद भी है। ज्ञानवापी शब्द ज्ञान प्लस वापी से बना है, जिसका मतलब है ज्ञान का तालाब। कहते हैं कि इसका ये नाम उस तालाब की वजह से पड़ा जो अब मस्जिद के अंदर है। वहां भगवान शिव के गणनंदी मस्जिद की ओर आज भी मुंह किए बैठे हैं। अब हम जानते हैं ज्ञानवापी का इतिहास। कहा जाता है कि विश्वनाथ मंदिर को सबसे पहले 1194 में मोहम्मद गौरी ने लूटा और तोड़फोड़ की। इसके बाद 15वीं सदी में राजा टोडरमल ने मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। इसके बाद 1669 में औरंगजेब ने एक बार फिर काशी विश्वनाथ मंदिर को ध्वस्त करवाया। कहा जाता है कि औरंगजेब ने जब काशी का मंदिर तोड़वाया तो उसी के ढांचे पर मस्जिद बनवा दी, जिसे आज gyanvapi masjid कहा जाता है। यही वजह है कि इस मस्जिद का पिछला हिस्सा बिल्कुल मंदिर की तरह लगता है। दूसरी ओर सन 1780 में इंदौर की महारानी अहिल्याबाई होलकर ने काशी के अंदर का जीर्णोद्धार कराया। इस दौरान पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह ने करीब 1 टन सोना मंदिर के लिए दान किया था। आखिर क्या है पूरा विवाद? ज्ञानवापी परिसर में स्थित मस्जिद को लेकर शुरू से ही विवाद रहा है। hindu पक्ष का कहना है कि 400 साल पहले मंदिर तोड़कर वहां मस्जिद बना दी गई, जहां मुस्लिम समुदाय नमाज पढ़ता है। इस ज्ञानवापी मस्जिद का संचालन अंजुमन ए इंतजामिया कमेटी करती है। 1991 में विश्वेश्वर भगवान की ओर से वाराणसी के सिविल जज की अदालत में एक याचिका लगाई गई, जिसमें कहा गया कि जिस जगह ज्ञानवापी मस्जिद है वहां पहले भगवान विश्वनाथ का मंदिर था और श्रृंगार गौरी की पूजा होती थी। याचिका में मांग की गई थी कि ज्ञानवापी परिसर को मुस्लिम पक्ष से खाली कराकर इसे हिंदुओं को सौंप देना चाहिए। वाराणसी के ज्ञानवापी परिसर में स्थित बाबा विश्वनाथ के मंदिर और मस्जिद को लेकर यही विवाद है। अब जानिए इस विवाद में आखिर कब और क्या हुआ। 1936 में पूरे ज्ञानवापी परिसर में नमाज पढ़ने के अधिकार को लेकर ब्रिटिश सरकार के खिलाफ जिला न्यायालय में मुकदमा दायर किया था। दावेदारों की ओर से 7 गवाह और ब्रिटिश सरकार की ओर से 15 गवाह पेश किए गए थे। 15 अगस्त 1937 को मस्जिद के अलावा अन्य ज्ञानवापी परिसर में नमाज पढ़ने के अधिकार को नामंजूर कर दिया गया। 10 अप्रैल 1942 को निचली अदालत के फैसले को सही ठहराते हुए हाई कोर्ट ने अपील निरस्त कर दी। 15 अक्टूबर 1991 को वाराणसी की अदालत में ज्ञानवापी में नए मंदिर के निर्माण और पूजा के अधिकार को लेकर पंडित सोमनाथ व्यास, डॉक्टर रामरंग शर्मा और अन्य लोगों ने मुकदमा दायर किया। 1998 में हाई कोर्ट में इस आदेश के खिलाफ अंजुमन इंतजामिया मस्जिद और यूपी सुन्नी वक्फ बोर्ड लखनऊ की ओर से 2 याचिकाएं दायर की गईं। 7 मार्च 2000 को पंडित सोमनाथ व्यास का निधन हो गया। 11 अक्टूबर 2018 को पूर्व जिला शासकीय अधिवक्ता विजय शंकर रस्तोगी को इस मामले में वादमित्र नियुक्त किया गया। 8 अप्रैल 2021 को वादमित्र की अपील मंजूर करते हुए पुरातात्विक सर्वेक्षण कराने का आदेश जारी किया। 15 मई 2022 यानी शनिवार से सर्वेक्षण कराया जा रहा है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी? अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ शेयर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।